माप संबंदित सवाल मेजरमेंट रिलेटेड वर्ड प्रॉब्लम्स आज हम सीखेंगे कि रोज मर्रा के कारियों का हल माप के प्रयोग से कैसे करते हैं अरे वा आम, दादू एक आम खालू खा ले ना, लेकिन पहले मेरी मदद करोगी हाँ दादू यह सारे आम हमें अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के हाँ भेजने हैं पहले इन आमों को इन बक्सों में डालना है हमें कितने बक्से चाहें होंगे दादू कुल कितने आम हैं, जोड़ो तो सही मैं करके बताती हूँ, पंद रहा और सत रहा हुए बत्तीस बत्तीस और बाईस हुए चौवण और चौवण और अठारा हुए बहत्तर कुल बहत्तर आम हैं बहुत अच्छे, अब इन बक्सों में आम रखेंगे दादू, एक बक्से में कितने आम आएंगे? एक बक्से में एक दर्जना याने की एक बक्से में बारा आम आएंगे तो बहत्तर आम कितने बक्सों में आप आएंगे? मैं दिखाऊं बहत्तर को विभाजित किया बारा से तो ये हो गए छे यानि के छे बक्से ओहो क्या हुआ दादू? हमें दस जगे आम भेजने हैं और बारा के हिसाब से किवल छे बक्से बनते हैं दादू, छोटे बक्से नहीं है क्या? है ना, बहुत अच्छा आइडिया है गुड़ी अगर दस बक्से करने हैं तो हर बक्से में कितने हाम होंगे? फिर 72 को दस से विभाजित करेंगे आप चाहें तो वीडियो को रोख कर इस सवाल का हल खुद करने की कोशिश करें फिर अपना जवाब वीडियो में बताये गए जवाब के साथ जांच लें इसका परिनाम हुआ साथ हम्, कुछ आम बच जाएंगे न? हाँ दादू, दो आम बच जाएंगे यह बहुत बढ़िया हो गया छोटे बक्सों में साथ आम आराहाम से आ जाएंगे और यह बाकी दो आम? यह तुम्हारे लिए थाइंक यू दादू आम खाने से पहले एक सवाल और दिक्की में रखना है बक्से की उचाई है 15 सेंटिमीटर और दिक्की की उचाई है 1 मीटर तो यह बताओ कि 1 के उपर 1 कितने बक्से रखने होंगे? यह मीटर और सेंटिमीटर क्या होते हैं? यह मापने की एकाईयां है यह देखो, यह एक सेंटिमीटर है यह तो काफी बड़ा है हाँ, एक मीटर मतलब सौ सेंटी मीटर तो डिक्की की उन्चाई हुई एक मीटर याने की सौ सेंटी मीटर हाँ, तो बताओ कितने बख से एक की उपर एक आ सकते हैं इसके लिए सौ को विभाजित करेंगे पंद रह से आप चाहें तो विडियो को रोक कर इस सवाल का हल खुद करने की कोशिश करें फिर अपना जवाब विडियो में बताये गए जवाब के साथ जांच लें इसका परेनाम हुआ च्छा है और तस सेंटी मीटर बच गए यानि छे बक से एक के उपर एक रखे जा सकते हैं चलो अच्छा है हमें दस बक से रखने हैं तो एक तरफ पांच बक से एक के उपर एक आ जाएंगे और काफी जग़ बच जाएगी इसी तरफ दूसरी तरफ भी पांच बक से एक के उपर एक आ जाएंगे पांच और पांच हो गए पूरे दस बक से आज हमने क्या सीखा? माप के प्रयोग से रोज मर्रा के सवालों को हल किया जा सकता है यह माप कई चीजों पर आधारित हो सकती है हमने लंबाई की एकाई जैसे मीटर एवं सेंटी मीटर पर आधारित सवालों के हल निकालने की विधी देखी धन्यवाद